तो बच्चों हमने बताया है एक डर्मल टीशू सिस्टम में स्टोमाटा को हम लोग डर्मल टीशू सिस्टम में ही पढ़ते हैं और स्टोमाटा किन पत्तों में कैसे एरेंज होता है इस बात को जानने के लिए हम एक पत्य को तुम को डिखा रहे हैं यह पत्ता है degote का पत्ता कैसा पत्ता है यह dichote का पत्ता plant को दो category हम लोग divide करते हैं एक degote eligibility और दूसरा monocot withdrawal degote की पत्य की खुबी क्या होती है यह देखो यह पत्ता grow कर रहा था throughout यह ऐसे ही grow किया इसके उपर वाले surface को कहते हैं अपर surface और नीचे वाले को कहते हैं lower surface लेकिन अब हम लोगों यहां से कई और नामों को जान रहे हैं आपर सर्फेस को अब हम लोग कहने लगे वेंटरल सर्फेस और नीचे वाले को कहने लगे डॉर्सल सर्फेस फिर तीसरा नाम आपर सर्फेस को हम लोग कहने लगे अडेक्सियल सर्फेस और नीचे वाले को कहने लगे अबेक्सियल सर्फेस यह जो नाम हम लोग डिसकस कर रहे ना यह NCRT based है तो हम लोग एक नाम लिखे अदेक्सियल सर्फेस है ना फिर उसी का नाम रखे VENTRAL सर्फेस और इसको हम लोग कहे अपर सर्फेस भी तो यह VENTRAL सर्फेस और डॉर्सल सर्फेस को को अगर हम भूल जाते हैं कौन सा डॉर्सल है कौन सा वेंटरल है तो पहले इन दोनों शब्दों को समझो डॉर्सल का मतलब होता है पीट और वेंटरल शब्द का मतलब होता है पेट क्या कि हम लोग बता है डॉर्सल का मतलब पीट और वेंटरल का मतलब पेट इसको समझने के लिए हम लोग यह सोचो क कि हम लोग सो रहे हैं तो यह पत्ता भी सो रहा है और जब हम लोग सो रहे हैं तो हमारा पेट कहां है उपर की तरफ और पीट कहां है नीचे की तरफ है ना तो नीचे वाले को क्या नाम दिये दॉर्सल और उपर वाले को क्या नाम दिये वेंट्रल है ना उपर वाले का नाम वेंट्रल ये हम लोग सो रहे हैं तो हम लोगों का पेट है और ये जब हम लोग सो रहे हैं तो ये पीट है तो नीचे के सर्फेस को कह दिए अब सिंपल सा दो टर्म हैं लोवर सर्फेस इजिली याद रहेगा आपर सर्फेस इजिली याद रहेगा लेकिन डॉर्सल और हैं तो पीठ हमारी नीचे होती है है ना उसी तरह से ऊपर सर्फेस का नाम हमने रखा वेंटर सर्फेस यह हमारा पेट है अब एक डॉर्सी वेंटरल इलीफ में सन लाइट कहां ज्यादा पढ़ रहा था सन लाइट उपर के सर्फेस पे हम लोग जिसको वेंटर सर्फेस कह रहे थे यहां पे सन लाइट ज्यादा आ रही है और सन के साथ साथ हीट भी ज्यादा आ रहा होगा हीट और लाइट दोनों ज्यादा आ रहा होगा इसलिए पत्ता एक mechanism develop किया ऐसे पत्ते को हम लोग कहा है Dorsey Ventral Leaf यह Dicot का Leaf है ऐसे पत्ते में अगर उपर में Stomata का number जादा होता तो जादा से जादा पानी Transpiration के रूप में बाहर निकल जाता Plant से पानी बाहर नहीं निकले या कम निकले इसलिए Plant एक mechanism develop किया और वो mechanism था Number of stomata are more on the lower surface Stomata का number कहाँ जादा है Lower surface पे जादा है कहाँ पे जादा है Lower surface पे जादा है Lower surface को अभी हम लोगों ने discuss किया Dorsal surface का नाम दिया और इसको हम लोग Baxial surface भी कहते हैं इसका क्या नाम रखेंगे यह word NCRT का word है Baxial surface तो यहाँ पे तीन नामों से इसको जान गया है हम लोग है ना तो हम लोग का नाम बोले इसको Baxial surface एक term लिग दिये और दूसरा क्या नाम रखेंगे इसका हम लोग Dorsal surface तीसरा नाम रखेंगे हम लोग Lower surface तो पत्य के नीचे वाले surface को तीन नामों से जानते हैं क्या क्या नाम दिये यह Dorsal surface है Peat है यह lower surface है और यह base का portion है है ना तो base word से मिलता जूलता है यह term है अब axial surface ऐसे पत्य में ज्यादा stomata more stomata are present on lower surface and less stomata are present on upper surface उपर के surface पे stomata कम है नीचे के surface पे stomata का number ज्यादा है यह पहला important point हम लोग ने डिसकस कन किया मतलब stomata in dicot को discuss कर रहे थे इने dorsi ventral leaf dicot के पत्य को हम लोग dorsi ventral क्यों बोले क्योंकि clear cut एक dorsal surface और एक ventral surface दिख रहा है clear cut way में यह दो part में differentiation हो गया है यह दो part उपर के surface पे ज्यादा light और heat पहुँच रही है नीचे के surface पे कम heat और light आ रहा है इसी point के basis पे हम लोगों ने इसका नाम रखा dorsi ventral leaf dorsi ventral leaf यह commonly dricot Athlete के plant का character होता है किस plant का character है यह यह dricot GP ke plant का character है अब हम लोग दूसरे point पे आते हैं दूसरा point है यह हो गया dorsi ventral leaf अब दूसरा point हम लोग डिस्कसन कर रहे हैं दूसरा जो point है वो है monocot के पत्ते के बारे में monocot के पत्ते के बारे में यों समझो कि जब इसका growth होता है origin होता है तो वो इस तरह से grow करता है कि एक surface पे सुभै से लेके 12 एक बज़े तक light sun east में है यह सोचलो east है तो sun ray इस surface पे आ रहा है और sun rotate कर रहा था basically earth rotate कर रहा तो हमको sun rotate करता हुआ दीखता है तो दूसरे surface पे 12 बज़े के बाद इस सर्फेस पे light आ रही है तो हम लोग क्या कहेंगे equal amount of light इधर भी सुभ़े से 12 वजे तक और 12 वजे के बाद इस सर्फेस पे मतलब उपर वाले को vental कहते नीचे वाले को dorsal कहते है पत्ता यह दिखा रहे हैं तो sunlight दोनों ही सर्फेस पे equal equal amount के लिए आ रहा है सुभ़े से लेके 12 वजे तक इस सर्फेस पे 12 वजे के बाद इस सर्फेस पे अगर शाम तक calculate करें तो क्या कहेंगे both the surface is getting equal amount of light इसलिए anatomically दोनों सर्फेस एक सा हो गया anatomically क्या हो गया चुकि equal amount of heat आया equal amount of light आया इसलिए हम लोग क्या कहेंगे इसलिए हम लोग कहेंगे कि anatomically दोनों सर्फेस एक सा हो गया ऐसे लीव को हम लोग कहते हैं ISO मतलब equal by मतलब दोनों lateral दोनों side equal ही equal kind of arrangement दीख रहा था ISO मतलब equal अब ISO बेलेटरल इफ ग्रो तो ऐसे करता है लेकिन बाद में फिर ये dorsi ventral ही हो जाता है तो एक dorsal surface और एक ventral surface फिर दीखने लगा लेकिन दोनों ही surface ये हम लोग क्या कहें ISO मतलब equal दोनों surface anatomically equal हो गया by मतलब दोनो laterally arranged surface दोनो surface equal हो गया इसलिए monocot के leaf को हम लोग क्या कह दिए ISO bilateral leaf क्या नाम दे दिए इसको ISO bilateral leaf अब चुकि दोनों surface पे equal amount of heat और light आया था इसलिए number of stomata भी दोनों surface पे almost equal ही होता है दोनों surface पे stomata का number कैसा होता है almost equal होता है ये जो हम लोग क्याक्टर देख रहे थे ये एक important क्याक्टर देख रहे थे तो अब हम लोग dicot और monocot के stomata के arrangement को देख रहे हैं क्या देख रहे हैं dicot के पत्ते में stomata scattered दिख रहा है और monocot के पत्ते में ये parallelly arranged दिख रहा है ये फिर एक important character है हम लोग stomata को microscope में देख सकते हैं क्योंकि stomata are tiny pore they are very small pore which can be observed by microscope तो हम लोग देख रहे थे इसको तो दोनों में क्या दिखा एक dicot के leaf में this is a dorsey ventral leaf dicot के leaf कैसा खलाएगा dorsey ventral leaf in which more stomata are present on the lower surface but in case of isobilateral leaf कहां भी लेगा monocot में monocot के कुछ plant के discussion किये थे rice, wheat, mage, sugar cane है ये सारे plants कैसे हैं bamboo, grass ये सारे plants monocot के common plants हैं तो monocot के plant में stomata कैसे arrange है तो parallelly arranged है जैसे तैसे बिखरा हुआ scattered नहीं है ये दो plant की बात हम लोग कि अब तीसरे plant की बात कर रहे थे हम लोग अब हम लोग stomata के diagram को भी समझेंगे लेकिन पहले stomata कहां कहां मिल रहा है इन बातों को देख रहे थे तो हमने कहा अब एक water के level को समझो और ये सोचो कि ये पानी है कैसे समझना है कि ये पानी है नीचे से यहां तक की level पे पानी है अब इस पानी में दो तरह का पत्ता plant पाया जाएगा एक plant ये देखो इस पे रख दिये और ये float कर रहा है पानी पे float कर रहा है इसको कहेंगे freely floating plant ये कैसा plant हो गया जो पानी में float कर रहा है इसको कहा देंगे freely floating plant तो in free floating plant इस tomato देखो नीचे का surface पानी के touch में है नीचे का surface कहा है पानी को touch कर रहा है इसलिए इस surface पे स्टोमाटा बिलकुल नहीं मिलेगा क्यों अगर मिलता तो यहां से पानी वेपर के वाम में नीचे नहीं जा पाता और पानी के सर्फेस पे इसलिए एक्सचेंज ऑफ गैसस पे नहीं हो पाता यह वेस्टेज चला जाता इसलिए plant अपने किसी भी चीजों को वेस्ट नहीं करता है इसलिए यहाँ पे lower surface पे stomata मिलता ही नहीं है तो stomata कहां मिलेगा पानी में जो freely floating plant होता है अपर surface पे stomata पाया जाता है यह समझ में आ गया अब हम फिर इससे एक step आगे बढ़ते हैं इने समझ प्लांट अगर प्लांट पानी में डूब गिया है समझ है पानी में डूबा हुआ है तो ना तो अपर surface पे ना तो lower surface पे क्योंकि पानी में exchange of gases होने के लिए जो pores होगा न वो pores काम useful नहीं हो पाएगा क्योंकि इसमें पूरा पानी है इस area में क्या पूरा पानी है और स्टोमाटा का काम क्या था? Transpiration में participate करना और exchange of gases में participate करना मतलब यह था कि यह useful नहीं है इसका कोई use नहीं है इसलिए इस डूबे वे प्लांट में समर्ज प्लांट में स्टोमाटा नहीं मिलेगा है ना तो इन समर्ज प्लांट स्टोमाटा आर absent free floating plant का एक example हमनो लिखे water lily पानी में देखना water lily का प्लांट पत्ता तहर रहा होता है वहाँ पर जाके देखो उसके surface पे उसको निकालो और अगर microscope में examination कर पाओ तो देखो examination करके कि क्या दिख रहा था स्टोमाटा more on the lower surface सही यह गलत बिलकुल गलत स्टोमाटा तो lower surface पे मिलेगा ही नहीं क्योंकि lower surface त प्लांट के बारे में सोचना सुरू करते हैं जीरोफाइटिक प्लांट किसको कहते हैं हम लोग जीरोफाइटिक प्लांट हम लोग कहते हैं ऐसे प्लांट को जो पानी की कमी में यह डिजर्ट एरिया में ग्रो कर रहा होता है ऐसे प्लांट में स्टोमाटा कहा मिलता है यह ऐसे plants में stomata ये दिखा रहे हैं leaf है और ये stomata tissue के अंदर embedded है धसा हुआ है है ना क्या है tissue के अंदर में embedded है और जितना जाधा embedded होगा उतना ही पानी के बाहर निकलनी की संभावना क्या हो जाएगी कम हो जाएगी ऐसे stomata को हम लोग क्या कहते हैं sunken stomata क्या नाम दिए इसका हम लोग sunken stomata तो the stomata which are present on groove ये groove में अंदर की तरफ धसा हुआ होगा हम लोग इसका नाम रखे हैं sunken stomata और sunken stomata commonly कहा मिलेगा तो हम लोग क्या कहेंगे commonly they are present in desert plant जो plant desert plant होता है जो zero phytic plant होता है जो पानी की कमी में grow करता है ऐसे plant को कहते हैं हम लोग desert plant और उसके लिए जो technical term है वो है zero phytic plant हम लोग catamuse करते हैं zero phytic plant तो plant को कहते हैं zero phytic plant zero phytic plant में कई तरह का adaptation देखा गया क्या देखा गया है कई तरह का adaptation दीखा गया है इन में से एक adaptation है stomata का groups के अंदर धसा हुआ मिलना embedded मिलना इस embedded stomata को sunken stomata कहते हैं क्या कहते हैं बच्चों? इस stomata को हम लोगों ने नाम दिया sunken stomata यह पहला important point डिसकस किये हम लोग अब हम लोग कहते हैं कि normally stomata सुभे के समय खुल जाता है और रात में बंद हो जाता है यह stomata खुलता और बंद होता है क्यों? क्योंकि stomata के mouth पे दो cell होता है जिन दो cell का नाम हम लोग डिसकस करेंगे और बताएंगे इसका हम लोग guard cell कहते हैं कहते हैं इसको हम लोग guard cell कहते हैं ये guard ही इस opening को जिस opening का नाम stomata रखा गया है इस opening को control करता है इसके opening को open रखना है ये close रखना है इसको control कर रहा था तो zerophytic plant में क्या हमने कहा कि normally stomata सुभह खुलता है और शाम को बंद हो जाता है और दिन में इस से क्या होता रहता होगा दिन में इस stomata से transpiration हो रहा है प्रोसेस में water vapor के रूप में निकल रहा है लेकिन zerophytic plant में जो plant की कमी में grow कर रहा है वहां कुछ plants में एक नया adaptation आ गया और इस adaptation में stomata रात में खुलता है और दिन में बंद रहता है रात में दिन में बहुत गर्मी थी अगर वो खुलता तो बहुत पानी बाहर आ जाता है इंदी form of vapor इस से बचने के लिए वो दिन में खुलता ही नहीं है दिन में close रहता है और रात में जब ठंड़क हो जाती है तब stomata open हो जाता है और exchange of gases CO2, water CO2 और oxygen को ले रहा होता है ऐसे stomata को हमने क्या नाम दिया? इसको तो अक्टिव stomata किस stomata को हमने इसको अक्टिव कहा? दोस stomata which remain close during daytime ऐसा stomata जो दिन में बंद रहता है and open during night और ये रात में खुलता हो हम लोग इस stomata को क्या नाम देंगे? इसको तो अक्टिव stomata तो हमने इस stomata के presence को हम लोग observe कर रहे हैं इन दाइकॉट लीव, more stomata are present on the lower surface इन इसो बाइलेटरल लीव, equal amount of stomata are present on both the surface in a freely floating plant, stomata are present only on the upper surface but in a submerged plant, पानी में, डूवेवे plant में, stomata are altogether absent और फैनली हम लोग इसकी चर्चा कर रहे थे, zerophytic plant की चर्चा कर रहे थे in a zerophytic plant, stomata are embedded, stomata अंदर के तरफ embedded है इस stomata को sunken stomata कहा गया और इन में से कुछ stomata तो ऐसा था, जो रात में खुलता है और दिन में बंद हो जाता है, हमने इसका नाम दिया इसको तो active stomata तो यह हम लोग stomata के structure को देख रहे थे अब हम लोग stomata के structure के बारे में फिर कुछ points बता रहे हैं नॉर्मली दो तरह का stomata होगा एक dicot के plant पे मिलेगा और दूसरा monocot के plant पे मिलेगा dicot के plant में मिलने वाला यह जो pore दिखा रहे हैं इसको कहते हैं stomata, यह stomata के दोनों तरफ एक-एक cell है इस दोनों तरफ मिलने वाले cell को guard cell कहा गया क्या कहा गया? guard cell कहा गया तुम लोग picture जाते हो और gate के अंदर जाने के पहले वहाँ पे दो guard होता जो gate को खोलता है तो gate के दोनों तरफ एक-एक guard है जो दरवाजा को खोलता है और तुम जब अंदर चले जाते हो तो फिर दरवाजा बंद कर देता है ठीक उसी तरह से यह एक opening है इस opening को control करेगा यह बगल वाला guard sale यह खोलना है यह नहीं खोलना है यह बंद करना है इसकी activity को कौन control करेगा तो हम लोग कहते हैं opening and closing of stomata are controlled by guard sale यह guard sale है जो stomata के opening और closing को control करता है यह दूसरा important point हम लोग discussion कर रहे हैं अब हम लोग तीसरी बात पे आ रहे हैं important point क्या है guard sale क्या किया opening और closing of stomata को control क्या कैसे किया तो फिर हम लोग इसको समझाते हैं यह turgid हो सकता है यह flaccid हो सकता है क्या क्या हो सकता है यह guard sale water को absorb कर लेता है जब यह water को absorb कर लेता है तब हम लोग इसको कहते हैं turgid और जब इससे फिर water बाहर निकल जाता है तब हम लोग इसके लिए term यूज़ करते हैं तो दो term हो गया turgidity and flaccidity क्या क्या term हो गया turgidity and flaccidity जब यह water को absorb किया तब यह फैला और उस समय stomata open हो गया ठीक इसी तरह से एक balloon के बारे में सोचो एक balloon को लिए और इसमें खूब जोर से हवा भर दिये तो यह turgid हो गया अब यह turgid कहलाता है लेकिन जो ही इससे हवा निकल जाती है यह flaccid हो जाता है है ना यह दब जाता है तो इसी तरह से guard sail जब water का intake करता है यह ball out करता है बाहर की तरह और यह opening दिखने लगती है इस opening को कहते हैं stomata actually stomata एक aperture है एक crescent shape का बहुत पतला सा aperture है जिसके दोनों तरफ एक एक guard sail थे meaning why there are two guard sail और यह epidermal tissue system का part है हमने कहा था ना कि यह किसका part है epidermal tissue system का part है और epidermis में कहीं भी chlorophyll नहीं मिल रहा था except guard sail तो यह guard sail के अंदर जो dot lines दिखा रहे हैं यह क्या है यह chlorophyll है पूरे epidermal tissue system में कहीं भी chlorophyll नहीं मिलता है except guard sail और यह हमने दिखाया guard sail तो अब हम लोग पूरे stomatal aperture को देखना शुरू करो इस aperture का नाम दिया गया stomatal aperture इसके दोनों तरफ इन दोनों sales का नाम दिया गया guard sail अब guard sail की खूबी क्या थी वो जो दो guard था ना जो gate पे बैठा हुआ था वो body के अंदर shirt के अंदर bulletproof jacket पैना वा था bulletproof jacket काफी मोटा था और उपर से एक shirt डाल लिया था बाहर से वो लग रहा था outer covering बिलकुल पतला लग रहा था लेकिन अंदर का उसका covering ऐसा था वो बहुत मोटा था ठीक उसी तरह से यहां भी इसके inner wall की जो थिकनी होती है वो बहुत ज़्यादा है inner walls are thick in comparison to outer wall और outer wall कैसा होता है? बिलकुल thin होता है, पतला होता है inner wall कैसा होता है? inner wall इसका मोटा होता है और outer wall इसका पतला होता है, thin होता है यह guard sale का character है अब हम लोग आते हैं guard sale के बाहर और भी कई sales है इस बाहर वाले sales को हम लोग नाम दिए accessory हैना, क्या नाम दिए इसका? accessory sales हैना इसको हम लोग subsidiary sale भी कहते हैं subsidiary sale तो यह जो guard sale था इसके बाहर जो sale है जिससे यह water लेगा या water इसमें जाएगा उस बगल वाले sale का नाम उसके पडोसी sale का नाम क्या रखा गया? subsidiary subsidiary शब्द का मतलब होता है सहायक, helping, help करने वाला तो इसको हम लोग नाम दिए subsidiary sale या accessory help करने वाला सहायक sale अब हम लोग guard sale के shape को जरा सगौर करें एक dry cot के प्लान में ये दोनों guard sale का shape देखने में kidney के समान है, है ना, किसके तरह है kidney shape और हम लोग कह सकते हैं beans जो हम लोग खाते हैं beans बिल्कुल bean के shape में दिख रहा है क्योंकि bean का भी shape कैसा है? kidney के तरह होता है और हम लोग कहेंगे they are kidney shaped और bean shape लेकिन अगर ये monocot का plant होता तो monocot के plant में ये stomatal aperture है और ये दोनो one and two guard sale है ज़रा guard sale को देखो और बताओ तो guard sale देखने में कैसा लग रहा है? ठीक, तुम जो घर पे कभी-कभी exercise करने के लिए dumbbell use करते हो, ना, उसी dumbbell की तरह दिख रहा है बीच में पतला और दोनों ends dilated, फूला हुआ इस shape को हम लोग dumbbell shape कहते हैं तो कहते हैं, in case of monocot, ये कैसा होगा? dumbbell shaped होगा monocot में क्या होगा? ये dumbbell shaped होगा फिर हम लोग इसके number की बात करते हैं overall number, अलग-अलग plant में variations दिखता है stomata का number क्या होता है? इसमें variations पाया जाता है यहाँ पर हम लोग देगर diagram को देखो 100 to 300 per square millimeter एक square millimeter में एक normal plant में 100 to 300 stomata दिख सकता है लेकिन अगर ये plant desert area का plant है तो देखो number कितना मिलना है? 10 to 15 stomata per square millimeter मतलब ये plant के genetical nature पर depend करता है कैसा plant है और कितना stomata मिलेगा? तो stomata may be present कितना stomata दिख रहा होगा? 100 to 300 stomata may be present 100 to 300 stomata may be present on per square millimeter area whereas 10 to 15 only 10 to 15 numbers of stomata meaning by कि number of stomata किस बात पर depend करता है? number of stomata plant के nature पर depend करता है plant को water कितना मिल रहा है? इस पर depend करता है transpiration का rate कितना होना चाहिए? इस बात पर depend करता है इसलिए there are variation in the number of stomata और finally हम लोग इस stomata की पूरे structure को समझे के लिए हमने इसके surface को बताया पत्ते के surface के बारे में हमने discussion किया कहा पत्ते के ऊपर के surface को ventral नीचे के surface को dorsal ऊपर के surface को अपर नीचे के surface को lower ऊपर के surface को adexial और नीचे के surface को अब-ब-exial का नाम दिया गया फिर हमने discuss किया एक dorsi ventral leaf में इस्टोमाटा कहा जादा निला मुने कहा इन्हें डॉर्सी वेंटरल लीफ मोर इस्टोमाटा रप्रेजन ओन लोर सर्फेस फिर हमने कहा इन्हें इसो बाइलेटरल लीफ एक मोनोकॉट के पत्के को उमने इसो बाइलेटरल लीफ का नाम दिया और कहा इन्हें इसो बाइलेट है ना इसमें तो stomata are all together absent फिर हमने बताया इप free floating plant अगर है जैसे water lily तो उसमें पत्ते में stomata कहां मिल रहा था सिर्फ आपर surface पे जहां पे heat or light आप आ रहा था जो surface पानी से attached था वहां तो stomata बिलकुल नहीं मिल रहा था और फिर हम लोग आगे जिरो phytic plant की बात करने लगे जिरो phytic plant में stomata कहां मिल रहा था एक group में मिल रहा था इस group में मिलने वाले stomata को धसे वे embedded stomata को हमने sunken stomata का नाम दिया और एक खास बात और हम लोग ने बताया कि ऐसे plant में desert plant में तो stomata रात में खुलता है कुछ plants में और उस plant का हम लोग नाम देते हैं creciolation acid metabolism हम लोग कहते हैं came plant ऐसे plant को हम लोग एक नाम देते हैं came plant जिस plant में stomata रात में खुलता हो हम लोग इसको एक नए नाम से जानते हैं इस plant में एक mechanism होती है जिस mechanism का पूरा नाम है, crassulation, acid, metabolism, इसलिए इसका short form हो गया, came plant, तो ये came plant basically वैसा plant है, जिसमे इस्टोमाटा रात में खुल रहा हो और दिन में बंध होता हो, तो ये हम लोग स्टोमाटा को discussion कर रहे थे, अब एक स्टोमाटा को और अच्छी तरह से समझे के लिए, ये समझो कि पत्ता इतना मोटा है, एक पत्ते के थिकनिस के बारे में सोचो, ये जो पत्ता हम लोग दिखा रहे थे ना, इस पत्ते के बारे में सोचो